ये जो आप पैन में देख रहे हो ना, हरी भरी सब्जियाँ, देख के मन कर रहा है यार आज क्या बन रहा होगा। और अब इसमें ये क्या है, अरे ये तो pasta भी आ गया इसके अंदर, pasta सैलेड है लगता है। नहीं नहीं, क्या बनने वाला है, देखियो वीडियो को लास्ट तक। आप लोग को एक अच्छी सी रेसिपी देना मेरा काम है, तो मेरे इस यूट्यूब चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं। तो लेट्स गो इन किचन। हाँ जी, सत श्री अकाल, नमस्कार, मैं आपका अपना दोस्त राज पुंडीर और आज मैं क्या बनाने वाला हूँ तो आपको पता चल ही गया होगा। तो मैं एक छोटी सी कहानी आपको बता रहा हूँ कि मैं एक बार चले गया इंटरव्यू देने के लिए, तो मेरे से शेफ़ ने पूछा कि chef what is the top food selling item in the world. तो मैंने सोचा ये, ये एक्चुअली मुझे पता भी नहीं था, मैं सच्ची बता रहा हूँ। मैंने सोचा फिर मारा तुक्का, मैं बोला सर समोसे, गोलगप्पे एंड, uh, मसाले डोसे। तो शेफ़ मेरे को पूछने कि यार तू इंटरव्यू देने के लिए इंडियन शेफ़ के लिए आया कि एग्जीक्यूटिव शेफ़? मैंने सर एग्जीक्यूटिव शेफ़ के लिए। तो फिर मुझे पता लगा कि टॉप सेलिंग आइटम कौन सी है। तो आपने भी अब गेस लगा लिया कि टॉप सेलिंग आइटम कौन सी। हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल सही गेस है। वर्ल्ड की सबसे top most selling food item pasta और पिज़्ज़ा है, और दोनों का बेस इटालियन है, दोनों इटालियन क्यूजीन है, दोनों इटाली के अंदर में लोग बड़े चाव से खाते हैं। और आज की डेट में तो वर्ल्ड वो पूरे वर्ल्ड ओवर फेमस है। आज की डेट में तो ऐसा कि जिसकी पसंद देखो सबसे पहले, हाँ जी क्या खाना, रेस्टोरेंट में जाओ, घर में बच्चों को पूछ लो और क्या आ, मम्मी मम्मी pasta खाना नहीं तो पिज़्ज़ा खाना। तो pasta एक बिल्कुल यूनिक सी डिश बन चुकी है आज की डेट में, घर पे हर सबके यहाँ बनती है और हर कोई इसे खाना पसंद करता है। तो मैं भी आज आपके लिए रेसिपी लाया हूँ जिसका नाम है pasta अल्फ्रेडो सॉस। तो अल्फ्रेडो पास्ता सॉस कैसी बनती है, pasta आप कई टाइप में खा सकते हैं, अल्फ्रेडो, नेपोलिटाना, पुतानिस्का, अलग-अलग सॉस होती हैं जिनको खाने का तरीका होता है और जिसको उसके बारे में पता हो वो खाते हैं। तो मैं आपको आज बना के दिखा रहा हूँ pasta अल्फ्रेडो सॉस। तो मतलब वाइट सॉस पास्ता या creamy pasta, creamy cheese pasta. तो आइए देखिए कि क्रीमी चीज़ पास्ता कैसे बनता है। तो व्हाइट सॉस पास्ता बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए वाइट सॉस। तो आज मेरे पास ऑलरेडी वाइट सॉस पहले से रेडी है, मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बना के बताऊंगा वाइट सॉस कैसी बनती है। और दूसरी चीज़ जो मेन है वो है pasta. तो pasta मैंने पहले से ही ऑलरेडी बॉयल किए हुए हैं, ब्लांच किए, मैंने लिया आज penne pasta. तो मैं बता देता हूँ कि pasta कितना बॉयल करना है। 80% pasta बॉयल करना है, उसके बाद इसको स्टेन करके थोड़ा देर के लिए इसको ठंडे पानी में रखना है ताकि pasta हमारा जब हम बनाएं इसे सॉस के साथ कुक्ड करें तो pasta हमारा टूटे ना। Pasta आप मैदे के भी ले सकते हैं, आजकल मार्केट में व्हीट फ्लोर के भी pasta चले पड़े हैं। तो आपको जो पसंद है वो pasta लेके और तब जाके pasta बनाएं। तो लेट्स स्टार्ट करते हैं pasta बनाना स्टार्ट। तो pasta बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए non stick pan. Non stick pan को रखेंगे गैस के ऊपर, हल्का सा पैन गर्म हो जाए तो इसमें हम ऐड डालेंगे थोड़ा सा ऑलिव ऑयल, क्योंकि इटालियन डिश है तो इटालियन डिश में आपकी यही कोशिश होनी चाहिए कि ना आपने रिफाइंड ऑयल यूज़ करना और ना ही मस्टर्ड ऑयल। आप butter का यूज़ कर सकते हैं या ऑलिव ऑयल। ऑलिव ऑयल डालोगे तो उसके बहुत फ़ायदे हैं, आपको पता है ऑलिव ऑयल सेहत के लिए कितना अच्छा है, इस चीज़ को आप भी जानते हैं। तो अब इसमें और थोड़ा सा डालूँगा मैं अब इसमें garlic. Garlic डालने के बाद उसको हल्का सा मैं इसमें मेरे पास जो पहले से चॉप की है मैंने सेलरी की जो स्टिक होती है उसको चॉप किया और लीक की हमने थोड़ी सी लीफ चॉप की और उनको हल्का सा भून लूँगा मैं, हल्का सा कलर आने दूँगा। इतना ज़्यादा भी नहीं भूनना, इतना ज़्यादा कलर ना नहीं आने देने कि इसमें मीठापन आ जाए। तभी हल्का सा ब्राउन कलर हो जाए, देख हल्का सा ब्राउनिश कलर आ गई है। तो मैं pasta बना रहा हूँ तो मैं इसके अंदर मैं कुछ सब्जियाँ ऐड करूँगा। आप चाहे तो कुछ भी सब्ज़ी ऐड कर सकते हैं, कॉर्न ऐड कर सकते हैं, पनीर ऐड कर सकते हैं, जो भी। पर मेरे पास इस टाइम यहाँ पे सब्ज़ी है, मैं इसमें डाल रहा हूँ थोड़ा सा zucchini. ग्रीन zucchini मैंने पहले कटी काटी हुई है, ये देखिए zucchini की स्लाइस मैंने काटी, ये डाल रहा हूँ मैं। और ये मशरूम स्लाइस और ये broccoli. आप इसमें कुछ भी ऐड कर सकते हैं, मैं पहले ही बता चुका हूँ जो आपके पास Vegetables हैं, क्योंकि pasta आप सूखा भी बना सकते हैं, मतलब सूखा इन द सेंस की ओनली सॉस और pasta. अब मैं इसमें ऐड की रेड येलो bell pepper मैंने पास काटी हुई, ताकि इसको देख के क्या लगेगा कि एक तो टेस्ट भी बढ़िया आएगा और दिखने में भी बड़ा कलरफुल लगेगा। और आप चाहें तो ग्रीन पीस ऐड करें या कॉर्न, और उसको हल्का सा फिर सौते कर देते हैं हल्के हल्के हाथों से। और जो pasta मैंने ब्लांच किए थे मैंने वो भी इसमें ऐड कर दिए, देखिए। और इसमें सीजनिंग की हल्की सी सॉल्ट, थोड़ा सा ब्लैक क्रश पेपर और हल्का सा शुगर पाउडर, और इनको अच्छे से टॉस कर लेंगे तीनों चीज़ों को। और थोड़ी इसमें इसमें हल्का सा मैं ऐड किया है मैंने oregano, और इसको हल्का से टॉस कर देंगे पैन में। आप चाहें तो इसको इसी तरीके से भी खा सकते हैं, dry pasta like a olio olio इसी टाइप का होता है। और मेरे पास वाइट सॉस रेडी है, मैंने बताया कि मैं इसकी रेसिपी भी आपको बताऊंगा। मैं इसमें ऐड करूंगा सॉस, वाइट सॉस, ये दो स्पून हो गए और ये तीसरा spoon. Creamy white sauce pasta मैं आपको बना के बता रहा हूँ, तो मैंने इसमें वाइट सॉस ऐड की है। अदरवाइज़ आप pasta को ड्राई भी खा सकते हैं, आपको दूसरी सॉस ऐड करनी वो भी कर सकते हैं। आप चाहे तो इसमें टमाटो कनकसी डाल के या आप इसे अराबियता बना सकते हैं, पुतानिस्का बना सकते हैं, ओलियो ओलियो तो वो बना सकते हैं। आपको जिस सॉस में चाहिए वो सॉस ऐड कीजिए और बनाइए। मैं बना रहा हूँ वाइट सॉस पास्ता, तो मैंने वाइट सॉस ऐड किया और मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया। और वाइट सॉस पास्ता मैं आपको बना के दिखा रहा हूँ। देखो इसे हल्के हल्के हाथों से टॉस करते रहना, हिलाते भी रहना है। ये देखो pasta हमारी लगभग तैयार है। मेरे पास ये चीज़ है तो मैं इसमें चीज़ ऐड कर रहा हूँ। मेरे अमूल की चीज़ है, मैं इसमें अमूल की प्रोसेस चीज़ डाल रहा हूँ, क्योंकि क्रीमी चीज़ pasta मज़ा ही तब आएगा जब इसमें क्रीम चीज़ सॉस और वाह तब मज़ा है। मन तो आपका भी कर रहा होगा खाने का, ये तो बात पक्की है। बता सकते हो कमेंट लिख के कि आप अगर आपको अच्छा लग रहा है, कोई दिक्कत परेशानी कोई गलत मैं बना रहा हूँ तो वो भी आप लिख के सकते हो। मेरे पास ये अमूल की क्रीम है, फ्रेश क्रीम, मैं वो भी इसमें ऐड करूँगा।
थोड़ा सा अमूल की क्रीम। मैं कोई अमूल का प्रचार नहीं कर रहा, आप इस ये मत सोचना मैं अमूल का प्रचार करूँ, पर मेरे पास ये भी लेवल में इसलिए इसी को यूज़ कर रहा हूँ। और क्रीम डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए इसका अब आप कलर देखिए कितना बढ़िया सा कलर आ रहा है, क्रीमी कलर, ना तो सफ़ेद ना तो एकदम वाइट और ना येलोनियस, क्रीमी कलर आ रहा है। और इसका नाम ही क्रीमी चीज़ सॉस पास्ता है, यानी pasta alfredo white sauce pasta है। अगर आपको देख के अच्छा लग रहा तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना कि कैसा लग रहा है, कोई कमी है, कुछ ऐड करना था, आपने ये कर दिया, ये ज़्यादा कर दिया, बताना ज़रूर प्लीज़ मुझे, ये आपसे मेरी रिक्वेस्ट है। और अगर आपको पसंद आ रहा हो तो अपने घर पे भी बनाना ज़रूर और मुझे बना के बताना कि मेरी बताई हुई रेसिपी आपको कैसे लगी। अब मैं इसमें थोड़ा सा ऐड कर दूंगा ऑलिव ग्रीन और ये चॉप पासले मेरे पास, मैंने वो भी इसमें ऐड किया है। और गैस को कर देंगे बंद थोड़ा देर के लिए। और देखिए ये पास्ता बन के आपके सामने बिल्कुल तैयार है। बस मैंने इसे सर्व करना है प्लेट के अंदर और मैं इसे सर्व करूँगा garlic ब्रेड के साथ में। तो देखिए पास्ता तो अब हमारा ऑलमोस्ट बन के रेडी है और मैं अब इसे सर्व करूँगा बाउल में। और मैं पास्ता आपको बता चुका हूँ कि सर्व करूँगा garlic ब्रेड के साथ। garlic लोफ मेरे पास ब्रेड के लोफ रेडी है। मैं इस पर थोड़ा butter लगाऊंगा और मेरे पास चॉप garlic है, चॉप से भी ज़्यादा चॉप यानी कि फाइन चॉप, इस पर हल्के से स्पून से इसको वो कर डस्ट कर लेंगे। और दोनों स्लाइस पे मैंने garlic और butter लगाया। ये देखिए हल्के हाथों से इसको कर देंगे और इसको रखेंगे प्लेट में। और मेरे पास ये है ड्राई पासले पाउडर, तो मैं इसको इसमें हल्की सी इसकी डस्टिंग कर दूंगा ताकि कलर और टेस्ट बढ़िया दोनों दिखने में, और इसको जाने देंगे अवन के अंदर बेक होने के लिए। तो देखिए आज की हमारी डिश ये रेडी हो चुकी है और इसमें मैंने गार्निश की है जूलियन bell pepper के साथ में ब्लैक ऑलिव, आपके पास ग्रीन ऑलिव उससे कर सकते हैं। और मैंने इसमें डस्टिंग की है पासले पाउडर और चॉप फ्रेश पासले की। तो ये देखिए हमारी डिश आपके सामने ऑलमोस्ट बन के बिल्कुल तैयार है। और मेरे पास जो ये मैंने garlic, अ, ब्रेड रोस्ट करने के लिए रखी वो भी तैयार हो रही है। ये आ गई देखो garlic ब्रेड, और मैं इसको garlic ब्रेड के साथ सर्व करूँगा। पास्ता हमेशा ऐसे भी garlic ब्रेड के साथ ही सर्व किया जाता है। तो अब आप चाहे इस पास्ता को लंच में खाओ या डिनर में, आपके ऊपर डिपेंड है। तो अब आपको पास्ता बनाते समय एक दो छोटी-छोटी ट्रिक हैं जिनका ध्यान रखना है। एक तो पास्ता आपने ओवर ब्लांच या ओवर बॉइल्ड नहीं करना है। दोबारा जब पास्ता और सॉस को मिक्स करो तो उसे हल्के हाथों से करना है ताकि पास्ता टूटे ना। अगर आप तेज़ हाथों से करोगे तो पास्ता जाएगा टूट और बन जाएगी खिचड़ी, और फिर आप कहोगे शेफ आपने तो बताया नहीं, हम तो ज़ोर ज़ोर से यूँ यूँ करके ला देते। और इस बेहतरीन रेसिपी को बनाने में जो मेरा साथ दिया आज की इस डिश को बनाने में, वो है हमारे प्यारे से शेफ सौरभ कोठारी। सौरभ कोठारी जी आपका बहुत बहुत thank you, आपने इतनी प्यारी डिश बनाने में हमारा सहयोग किया।
तो अब मैं आपसे गुजारिश करूंगा, आपसे रिक्वेस्ट है मेरी कि आपको आज की हमारी डिश कैसी लगी, इस वीडियो तक लास्ट तक देखें और देखें कि इस वीडियो में क्या कमी रह गई थी, कहाँ मैं पीछे रह गया था। कोई कमी हो तो वो भी ज़रूर बताना, कमेंट करके बताना और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, लाइक करना और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। नई वीडियो आने तक के लिए थैंक यू सो मच। आपका दोस्त chef Raj Pundir. Thank you.